कहते हैं कि वो पब्लिक में सभी इस बाने उसको उस मंतर को लेने के लिए गुरु से अगनली चाहिए गुरु से प्रार्थना करनी चाहिए और उस मंतर को लेना चाहिए जिस उस मंतर का प्रश्राम जी कहते हैं जो उस मंतर का अपने घर में नित्य किसी कलेश के सामने ग्या स्मारशी को कहा आप इसी बारे में आप आपको बहुत बार ये भी कहता हूँ कि प्रशाम जी ने ये भी बताया कि हम मंदिर बानते हैं तो मंदिर किस तरह बानना चाहिए मंदिर का या देवताओं का हमार किस तरह कहना चाहिए देवताओं के मंदिर के लिए कौन से पत्थर पानी डालते हैं या पर पंचामृत डालते हैं उसमें जो पंचामृत हो और वो पहली बार अगर उसमें लीन हो जाता है उसमें मिल जाता है उसमें मर्च हो जाता है उस पत्थर को आपशिक के लिए उपयो करो हमने तो देखा आज तक कोई भी पंचामृत या पानी पत्थर में चाहरण भी कहा है और क्वाइखान समी मांघा जी और बौक मुझा को हाँ अब आप देखते कॉ अ मैं चाहिए है अई में आकॉली हों दाक्सिन को तरह मोफकर को बाना जाता हैं तो यह किस देवता को नियुक्त न गतलत है अब बहुत सारे हम शीष यह जलीग के मंदिर गाओं में वो ऐसा ही पड़ा पेड़ की निचे पड़ा रहे तो उसकी पूझा नहीं होती है कभी कोई ऐसा ही हो तो आइरागेरा कर जाता है बहुत सारे स्यूलिंग आईसे जंगल में इसकी पूझा नहीं होती क्या है तो इनो केटे कि recruitment में जितने भी शिवलींग तुमने बानने हम उत्तर के तरफ साधान्ती पानवट्ट को दिखाए कि उत्तर की तरफ करते हो उसके ओपर पानवट से पानी जाए लेकिन केते हैं कि तुम स्वराशाम जी कहते हैं अगर तुम शुखलींग बाननते हो तो उसका पश् आप स्रीषयला मलिकारजुन का मंदिर देखो, और आप देखो इस संसार में रामेश्वर जो अगस्त महारश्टी ने स्वयम रामचंदर जी कह से रावन को मारने के लिए जिस शिवलिंग को लाकर रामेश्वर में इस थापना के ती उस शिवलिंग का पानवट किदर है, मै तो मैं उस कल्व सूतर देखने के बाद मार्शु अगस्त का हुआ गाहा हूँ कि उनका मानवट का है हम कहा है अब रोज गहते हैं गुरुजी अपने का हम उतने महान क्यों एंगे जो महान होना है रावन को मारना को मामुली बात नहीं थी राम तो मानव थे और रामेश्वर् में रामेश्वर के शीवलिंग को स्थापना स्में मागस्ने मारश्ण्य ने की ती रामस्ञंद्र जी म कहा था कि जबky तु कुल्देउता कि नहीं कर था तब तक तुझे तू रावन को जीत नहीं सकता हूं तो राम ने पूछा कि कुल दे होता है मेरे तू रवोंशे मैं हो सूर्या मेरे कुल दे होता है तो पहली बार महारशी अगस्त ने राम को आदित अहुर्देस तोत्र को दिया अपने भीश महाँ यह सब परश्राम जी के शिशे कहलाते हैं यह हुई तो एक दिन बात-बात में महारशी अगस्त बैठे बिटे परश्राम जी से पूछने लगे प्रवो आप जो कहते हैं कि प्रान पुष्ठा यह प्रान पुष्ठा का मतलब क्या होता है तो उनने कहा कि हम जीवन में किसी को नहीं मालू हम प्रान देवता के सुष्ठी करते हैं प्रान देवता जो एक नाव पर बैठे हुई है अपने हाथ में गन्ना लेकर बैठे हुई है उसका रत उसके नाव एक ऐसे नदी में बहे रही हैं जिसको वैतरनी नदी किसी भी स्रेश्ट का जाता है उस प्राणदेवता का जो ब्राह्मन मंत्र करता है उसमें मंत्र में का तीन वीजाक्षर है आम रिम क्रों या आम क्रों रिम या आम क्रों रिम ये तीन मंत्रों का कौ जो प्राह्मन सवालाग मंदरजब करता है वो कियों किसी को भी इस परश्र कर दे उसको अगर उमृत भी हो जड़ भी हो तो उसमें प्राणप्रिष्टा हो जाती अब इसके उधारे में कभी उन्होंने कहा कि प्रभू ऐसा कहीं हुआ है आप बता सकते हैं क्या तो महारश्य प्रश्राम जी बैठ बैठे करते हैं इक इसी को नहीं पता अगस्त में एक बात बताता हूं बहुत बताई तो उन्हें कहा कि द्रोनाचारी के पास द्रोनाचारिय पंड़ नंदन और कवरों को द्रोनों को सारी विद्याई शिखा रहे थे उनके कुल गुरु थे विद्य तो मैं एक बार अजसा ही जाते रहे थे द्रोनाचारी आया मुझे नमस्कार किया और किया तब मैं एक दिख रहा था कि एक भिल आकर द्रोनाचारी के सामने गेड़ एक प्रश्राम जी वहां थे वो बहुत ही रोते वे आंखों चले जा रहा थो थोड़ी देल के बाद प्रश्राम जी गह भी गय और उनने जब प्रश्राम जी को देखा, तो प्रश्राम जी को डिया आई क भिल किया है, तो उस भिला को भूछ does कर और कहा कि तु प्खेवन भॉराई काती में ग्रोनाचारे जी के पास जो जाकर इए एटिया दोन यह किसीं गूरू के पास वीद्या नहीं सीखना चाहते उन्हें उन्हें की लागा मैं ध्रोनाचारे भीष्मा जैसे उंका ग्रू हूं, फिर भी तु कह रहा है कि मैं विद्या द्रोनाचारे से ही सिखहूंगा, तो मैं तुझे कहता हूं, कि मैं तुझे विद्या सिखाऊंगा, गोले कैसे, तु मेरे साथ आँ, और उनने गए, वहां उनने पांच तरीकी मिट्टी इतलाब की मिट्टी नदी की मिट्टी इन सबसे मिट्टी को ले लेकर कहा कि तू एक तरीकु जैसा आता है वैसा द्रोनाचारी की मूर्ति बना उनने द्रोनाचारी की मूर्ति बनाए मूर्ति बनाने के बाद कहते हैं परश्राम जी अब मैं तुम्हें बताता हूं कि इसमें मैं दुरुणाचारी के प्राणों को लाकर इसमें बिठा देता हूं। अरे, ओन्हें का ये काईसा हो सकता है। मैं तुझे कह रहा हूं, तु देख, और पहली बार प्रश्राम जी ने उस द्रणाचारी की मूर्ति में उसी के हाथों से प्राणपिष्ठा करवाई, प्राणपिष्ठा करवाई और कहा कि तु दो नित्या सुभा आकर द्धनुष्य और बानवा रख दे और नमस्कार करते अब द्धनुष्य ने निपन बनाओ, वह बात वही शिष्य था एकलविय आप जानते हैं, आप जानते हैं एकलविय निष्ठा के साथ उस विद्या द्रणाचारी के मूर्ति के सामने पूजा करने लेगा, तो अने कहा रभू क्या कभी मुझे द्रणाचारी गुरु संतोष प्रसनता की बात नहीं रही, उसने रोज नित्य जैसा पूजा करता था उस मूर्ति में और नित्य प्रत्थना करके वे धनुड़िय द्या सीगता था, एक दिन बात यह हुई कि जंगल में अंडो पांडवादी अर्जन सभी डोग आए, और वैसे ही तो एक सूवर भाब किया रहा था, चिलाते हुए, तो उन्हें ने देखा कि अर्जन को ग्रोणाचा ने कहा कोई सूवर आ रहा है, तो उसको बेदेने तो अपने ऊपर आके गिरेगा, तो उसने ग्रोणाचा अर्जन ने लेकर एक बांड मारा, लेकिन उह जा सूवर आ रहा था, उसको एकलवय ने देखा, और वो पुकार रहा था, तो एकलवय का गाना था, उसको पुकार ना बंद करना चाहिए, लेकर उसको मारने से क्यालाओ, और सीधे सीधे उसने बांड उसके मुख में मारे, दस भाराक, उदर से भागते एकलवय भी आ, इदर से भागते अर्जन भी और जब सुवर को खिंचने लगे तो अर्जन ने कहा इसको मैंने मारा है मेरे गुरू को बता रहा है तो उने कहा मैंने भी क्योंकि वो चिला रहा था मेरी तपस्या को भंग कर रहा था इसलिए मैंने में उसके मूह में बांड मारे अर्जन देखकर परिशान हो गया कि यह आपने मेरे साथ बहुत दोगा दिया है। सब्सक्राइथ , तुम् swiftly किसी को सिश्य के बनाया। आप से को सिश्य को बहुत थाईए। temporada कर दफ़ांद। जाएंगें आएंगें। युआ ऑपने कि बाहदे अब कालें। 攻़ को बिलेंगें। सब्सक्राइज दे काश्ऑक अब सब्सक्राइब Wohnung Department कर दो कर दो कर दो